Hello friends, welcome to my YouTube channel LM Academy. CLIS-014 के स्पेशल lecture में Block-1 का यूनिट 1 और यूनिट 2 में ऑफिस टूल से हमने LibreOffice राइटर और LibreOffice कैल्क को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने वो नहीं देखा तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ से जाके आप इसे ज़रूर देखें। और अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के lecture में हम CLIS के यूनिट 2 का LibreOffice Impress को डिस्कस करने वाले हैं। ऑफिस टूल्स में हमने इससे पहले LibreOffice राइटर और LibreOffice कैल्क को डिस्कस कर लिया है। आज हम LibreOffice Impress के top 20 plus multiple choice question को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा telegram channel अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से ज्वाइन करें, जिससे आप हर lecture की pdf अवेल कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी share करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का lecture. तो फ्रेंड्स, lecture शुरू करने से पहले impress को समझते हैं। Impress LibreOffice का एक प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन है। अगर हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की बात करें तो इसमें जो प्रेजेंटेशन एप्लीकेशन होता है पावर पॉइंट के नाम से जाना जाता है, जबकि LibreOffice में इसको impress के नाम से जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के question. What is presentation in LibreOffice? LibreOffice में प्रेजेंटेशन क्या है? इसके ऑप्शन है A Writer, B Calc, C Impress, D none of this. तो इसका जो राइट आंसर होगा सी impress. आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 2, what is the extension name of file saved in Impress? जो हम impress में फाइल सेव करते हैं उसका एक्सटेंशन नेम क्या होता है? तो इसके ऑप्शंस हैं A dot O D T, B dot O D S, C dot O D P, D dot O D I. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा C dot O D P. O D P का फुल फॉर्म होता है ओपन डायरेक्टरी प्रोजेक्ट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 3, in Impress the minimum zoom size is. Impress में मिनिमम जूम साइज क्या होता है? तो इसके ऑप्शंस हैं A 20, B 10, C 5, D none of this. तो जो impress होता है उसमें मिनिमम जूम साइज 5 होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 5।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 4, in Impress the maximum zoom size is, इसके ऑप्शन है A 400, B 500, C 3000, D none of this. तो जो, अ, impress होता है उसमें मैक्सिमम जूम साइज 3000 होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी 3000। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 5, dash is a slide that use as a starting point of other slide. तो इसमें कौन सा स्लाइड होता है जो अदर स्लाइड के लिए यूज़ करते हैं स्टार्टिंग पॉइंट पे? तो इसके ऑप्शंस हो जाएंगे A first slide, B master slide, C template, D style. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मास्टर स्लाइड। अब मास्टर स्लाइड क्या होता है? तो जो मास्टर स्लाइड होता है, जब आप बड़ी प्रेजेंटेशन बनाते हैं और आपको कुछ भी टेक्स्ट या इमेज या जो भी इंसर्ट करना होता है जो आपको हर एक स्लाइड में चाहिए, तो हम एक मास्टर स्लाइड क्रिएट करते हैं और वो सारे स्लाइड्स पे ही उसका यूज़ कर सकते हैं, जिससे बार-बार आपको नहीं करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है इसे ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर कोई डाउट हो तो उससे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 6, during a slide presentation which key would press to select one hyperlink after another. यानी एक हाइपरलिंक से दूसरे हाइपरलिंक पे जाने के लिए जब अपन प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो कौन सा की प्रेस करेंगे? इसके ऑप्शन से A tab, B control plus K, C control plus H, D all of the above. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए टैब। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 7, in LibreOffice Impress the shortcut key to insert a text box is. LibreOffice Impress में कौन सा शॉर्टकट की यूज़ करेंगे अगर आपको टेक्स्ट इंसर्ट करना हो तो? तो इसके ऑप्शन से A F two, B F three, C F four, D F five. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ए एफ टू। अगर आपको LibreOffice Impress में इंसर्ट बॉक्स इंसर्ट करना है टेक्स्ट बॉक्स को, तो आप एफ टू प्रेस करेंगे, आपको एक टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट हो जाएगा, आप उसमें जो भी टेक्स्ट करना चाहते हैं उसको लिख सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए एफ टू। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 8, shortcut key to insert a new slide is. अगर आपको न्यू स्लाइड इंसर्ट करना है तो आप कौन से शॉर्टकट की को यूज़ करेंगे? इसके ऑप्शन से A control plus shift plus M, B shift plus M, C control plus M, D control plus N. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा सी कंट्रोल प्लस एम।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number nine, which of the following file formats can be added to the LibreOffice Impress. LibreOffice Impress में कौन सा फाइल फॉर्मेट हम लोग ऐड कर सकते हैं? तो इसके ऑप्शन से A J P G, B W M V, C M P G, D all of the above. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा D all of the above, सारे फाइल फॉर्मेट्स हम ऐड कर सकते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number ten, if you want to close the Impress presentation window then which shortcut key you press. अगर आपको impress को क्लोज करना है impress को, तो आप कौन से शॉर्टकट की को यूज़ करेंगे? इसके ऑप्शन से A control plus X, B control plus W, C control plus B, D none of this. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी कंट्रोल प्लस डब्लू। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number eleven, in Impress the shortcut key for subscript is. Subscript के लिए कौन सा शॉर्टकट की यूज़ करेंगे impress में? इसके ऑप्शन से A control plus shift plus B, B control plus shift plus P, C control plus B, D none of this. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा A control plus shift plus B. अब सबस्क्रिप्ट क्या होता है? जैसे कि हम साइंस वगैरह में फॉर्मूला वगैरह यूज, यूज़ करते हैं, एच टू ओ वाटर का, C two H five O H ethanol हो गया। तो जब हम नॉर्मल टेक्स्ट करेंगे तो एच के बाद टू फिर ओ हो जाएगा, तो ये पता नहीं चलता है। फिर अगर आप सबस्क्रिप्ट यूज़ करते हैं तो एच होगा, फिर उसके नीचे स्मॉल टू लिख सकते हैं सबस्क्रिप्ट के थ्रू और ओ। उसी तरह C two H five O H को भी लिख सकते हैं। तो ये हम सबस्क्रिप्ट के लिए यूज़ करते हैं। अब सुपर स्क्रिप्ट क्या होता है ये भी देख लें। सुपर स्क्रिप्ट में जैसे कि आपको ऊपर लिखना हो, जैसे हम लोग कोई भी फॉर्मूला वगैरह लिखते हैं, जैसे एरिया का जो पैरामीटर होता है मीटर स्क्वायर, तो एम के ऊपर स्मॉल टू लिखना हो तो आप सुपर स्क्रिप्ट का यूज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number twelve, shortcut key for presentation slide show is. Presentation slide show के लिए कौन सा शॉर्टकट की यूज़ करेंगे? तो इसके ऑप्शन है A F five, B shift plus F five, C alt plus F five, D all of the above. तो ये सारे हम ऑप्शंस यूज़ कर सकते हैं। एफ फाइव भी यूज़ कर सकते हैं, शिफ्ट प्लस एफ फाइव भी यूज़ कर सकते हैं, अल्ट प्लस एफ फाइव भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब हम इसके ट्रू फॉल्स भी कर लेते हैं क्योंकि आपके सिलेबस में ट्रू फॉल्स के भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो आने वाले एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। If you add a graphic to master slide it will be appear on every slide in your presentation.
तो इसके ऑप्शन है ए ट्रू बी फॉल्स। तो ये जो होगा ये ट्रू हो जाएगा। मास्टर स्लाइड हम लोग यूज़ करते हैं कि ये सारे स्लाइड पे ही दिखाई देता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 14, a presentation of LibreOffice Impress can have only one master slide. तो क्या प्रेजेंटेशन में केवल एक ही मास्टर स्लाइड को यूज़ कर सकते हैं? इसके ऑप्शन से ए ट्रू बी फॉल्स। तो हम प्रेजेंटेशन में अपने एक से ज़्यादा मास्टर स्लाइड को यूज़ कर सकते हैं, तो ये इसके जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 15, which of the following can you use to organise और सॉर्ट स्लाइड। यानी आप अगर आपको स्लाइड को ऑर्गेनाइज करना है या सॉर्ट करना है तो आप क्या यूज़ करेंगे? ऑप्शन है इसके slide pane, B slide sorter, C all of the above. तो जब भी हम कोई स्लाइड को सॉर्ट करना होता है, जैसे आप आपने टेन स्लाइड बना रखा है तो उसमें आपको जैसे कि दूसरी स्लाइड को चौथे पे ले जाना है, तो इसके इसके लिए आप क्या यूज़ कर सकते हैं? तो इसके लिए आप स्लाइड पैन भी यूज़ कर सकते हैं, स्लाइड सॉर्टर भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C all of the above. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 16, a hidden slide is a slide that is not shown to the audience while running a slide show. यानी जब आप स्लाइड बनाते हैं या जो भी आप प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो उसमें आप अगर कोई स्लाइड को हिडन करना चाहते हैं तो आप उसको हाइड भी कर सकते हैं। तो आप जब हाइड करते हैं तो अगर आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो उस टाइम वो स्लाइड नहीं दिखाई देती है। तो वहीं पूछ रहा है कि जो हिडन स्लाइड होता है अगर आप स्लाइड स्लो कर रहे हैं तो उस टाइम दिखाई देगा कि नहीं ऑडियंस को। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ट्रू, नहीं नहीं दिखाई देता है। A hidden slide is slide at not show, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ट्रू। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 17, slide transition are effect that. Slide transition effect क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है A beginning of presentation, B when slide change into presentation, C at the end of presentation, D none of this. तो जो स्लाइड ट्रांजिशन इफेक्ट होता है वो हमारा जब हम स्लाइड चेंज करते हैं, एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड पे जाते हैं तो ट्रांजिशन इफेक्ट दिखाई देता है। तो इसके जो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, when slide change into presentation. अब ट्रांजिशन इफेक्ट क्या होता है? तो जब आप किसी स्लाइड को डिस्प्ले कराते हैं, जब आप प्रेजेंटेशन दे रहे होते हैं तो आप स्लाइड को डिस्प्ले कराते हैं तो आप देखते हैं जब एक स्लाइड से दूसरे स्लाइड पे आपको जब जाना होता है तो एक एनिमेशन दिखाई देता है, तो उसी को ट्रांजिशन इफेक्ट बोलते हैं।
तो ये हो गया ट्रांजिशन इफेक्ट। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 18, which key do you use to move previous slide in the LibreOffice Impress? कौन सा की आप यूज़ करेंगे प्रीवियस स्लाइड पर जाने के लिए? तो इसके ऑप्शन है A M, B N, C P, D W. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, पी। पी आप की को यूज़ कर सकते हैं आप प्रीवियस स्लाइड पर जाने के लिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 19, what is the maximum font size in LibreOffice Impress? LibreOffice Impress में मैक्सिमम फ़ॉन्ट साइज क्या होता है? तो इसके ऑप्शन है A ninety six, B hundred, C one thousand, D three thousand. तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी वन थाउजेंड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 20, what is the shortcut key to remove the side bar in LibreOffice Impress? यानी LibreOffice Impress में साइड बार को रिमूव करने के लिए कौन सा शॉर्टकट की यूज़ करेंगे? तो इसके ऑप्शन है A shift plus F five, B control plus F five, C alt plus F five, D none of this. तो हम साइड बार क्या होता है, जैसे कि आप, अ, impress को ओपन करेंगे तो उसमें एक आपका टेम्पलेट ओपन होगा, उसमें टाइटल बार वगैरह जो भी लिखना चाहें लिख सकते हैं, ऊपर मेन्यू बार होता है, फॉर्मेटिंग वगैरह होता है, और एक साइड में साइड बार होता है राइट साइड में। तो अगर उसको आप रिमूव करना चाहते हैं तो आप कौन सा शॉर्टकट की यूज़ करेंगे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C alt plus F five. तो फ्रेंड्स आज का लेक्चर यहीं तक था। अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, दोस्तों को भी शेयर करें जो C L S, C L I S की तैयारी कर रहे हैं। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब सब्सक्राइब करें। अगर कोई आपको डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।